Hello everyone, welcome back to my youtube channel. आज की वीडियो में हम लोग कवर करेंगे urdu apni zabaan class 7th का ये चैप्टर है, HAMARI TAREEKH। तो इसमें ये नज़्म है, ये चैप्टर नहीं है, ये नज़्म है। तो इसको हम लोग पूरा रीड आउट करके इसकी तशरीह वगैरह सब देखेंगे। इस नज़्म को लिखने वाले शायर का नाम है जानिसार अख्तर। तो हम चैप्टर की नज़्म की जो नज़्म स्टार्ट करते हैं। इससे पहले अगर आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब द चैनल। तो पहले बंद से स्टार्ट करते हैं। कोई भी घर हो दिवाली के दिए जलते हैं, ईद भर देती थी सीनों में उजाले क्या क्या, रंग होली का हर एक दिल में बिखर जाता था, चेहरे चेहरे पे दमक उठते थे लाले क्या क्या। तो इस नज़्म को लिखने वाले जो शायर कह रहे हैं, शायर का नाम क्या है? जानिसार अख्तर। तो जानिसार अख्तर यहाँ पे बता रहे हैं कि इस तरीके से हमारी तारीख यानी कि हमारी हिस्ट्री जो है वो लिखी गई है, वो असल में हमारी खुद की हिस्ट्री नहीं है, वो दूसरों के हाथों से लिखी गई है। हम अपनी हिस्ट्री को दोबारा से खुद लिखेंगे। जिस तरीके से पहले हिंदुस्तान ब्रिटिशर्स के कब्ज़े से पहले जिस तरीके से जी रहा था, उसकी हिस्ट्री हम खुद लिखेंगे। तो इसमें जो बताया जा रहा है इसमें कि कोई भी त्यौहार हो, पहले शेर में, पहले अशार में बोला जा रहा है कि कोई भी फेस्टिवल हो, सारे लोग मिलजुल कर मनाते हैं। जैसे दिवाली में हर किसी के घर में दिए जलते हुए नज़र आते हैं, ईद वाले दिन हर किसी के, किसी भी मज़हब के हों, सब लोग, सबके सीनों में खुशी हो रही होती है, उजाले हो रहे होते हैं, रंग होली के चेहरों के साथ साथ दिल में बिखर जाते हैं, चेहरे चेहरे पे मुस्कान आ जाती है। उसके बाद नेक्स्ट है, अजनबी हाथों ने लिखी थी जो तारीख तेरी, उसको क्या नाम दें सोची हुई तोहमत के सिवा, अपने हर प्यार को नफ़रत में बदलना चाहा, क्या पुकारें उस चालाक सियासत के सिवा, उसे हम क्या पुकारें सिर्फ चालाक सियासत के सिवा। तो इस अशार में शायर कहना चाहते हैं कि अजनबी हाथों ने यानी कि ब्रिटिशर्स ने हमारी जो ब्रिटिशर्स यानी कि या फिर आसपास के जो हमारे देश थे, उन्होंने जो हमारी हिस्ट्री तारीख को दिखाया है, असल में वो तारीख नहीं है। उन लोगों ने हमारे भाईचारे को नहीं दिखाया, जो हमारा भाईचारा था वो वाला भाईचारा इन लोगों ने नहीं दिखाया और सोची समझी साज, साजिश यहाँ पे की थी। सियासत इन लोगों ने बहुत चालाकी से चलाई थी ब्रिटिशर्स ने। तो इस बंद में वही बताया गया है। नेक्स्ट है, ए वतन हम तेरी तारीख लिखेंगे फिर से, तेरी तारीख है दिलजोई दिलदारी की, तेरी तारीख मोहब्बत की वफ़ा की तारीख, तेरी तारीख अख़ुव्वत की रवादारी की। तो ए वतन, हम तुम्हारी तारीख को दोबारा से दोहराएँगे क्योंकि वो तारीख जो पहले लिखी गई है वो असल नहीं है, वो बनावटी है, उसको ज़बरदस्ती बनाया गया, ऐसे सिचुएशंस क्रिएट किए गए, लेकिन ये हम इस हिस्ट्री को दोबारा से लिखेंगे। तेरी तारीख को हम दोबारा से लिखेंगे जिसमें दिलजोई होगी, दिलदारी होगी, भाईचारा होगा, वफ़ा होगी, रवादारी होगी। तेरी तारीख है कुरान का गीता का वर्क, आश्ती आमन अहिंसा के उसूलों के का सबक। दहर से अपना मुकाबिल कोई अब तक ना उठा, कोई गौतम कोई चिश्ती कोई नानक ना उठा। तो हम तेरी तारीख दोबारा से लिखेंगे और कुरान में और गीता में दोनों के वर्क में दोनों में ही यह समझाया गया है कि भाईचारे से रहना है, अमन से रहना है, अहिंसा उसूलों के साथ अपने सबक को चलाना है। और गीता और कुरान के अलावा यहाँ पे ये भी बताया गया है कि कोई गौतम, कोई बुद्धा, कोई नानक अगर यहाँ से उठा है तो वो इस देश से उठा है, ऐसा कोई पैदा नहीं हुआ है पूरे किसी और दुनिया में, मतलब पूरी दुनिया में इस देश से ही हुआ है। आज आज़ाद हैं हम, ज़मीं हमारी हमारा आज़ाद, सॉरी, आज आज़ाद हैं हम, ज़हन हमारा आज़ाद, तनक जज्बात के घेरों से निकल आए हम, जो फिरंगी की सियासत ने कभी बोए थे उन तास्सुब के अंधेरों से निकल आए हम। तो आज आज़ाद हम लोग हो चुके हैं, जब आज़ादी के बाद की बात है तो वो उस आज़ादी में हमें हम आज़ाद हो चुके हैं। अब वो जो फिरंगी लोग थे जो हमारे ऊपर दबाव करते थे और हम उसमें लड़ाइयाँ आपस में कर जाते थे, वो लोग ही हट गए हैं। तो हम अपनी सियासत को, उनकी सियासत को हटा कर हम भाईचारा लेकर आएँगे। एक है, नेक्स्ट है, अच्छा ये ये वाला हमने पढ़ लिया है, आज आज़ाद हैं हम, जहन हमारे आज़ाद हैं, ये वाला हमने पढ़ लिया है। इसके बाद हम लास्ट पे आ जाते हैं। एक है अपना वतन, एक ज़मीं, एक है हम, एक है फ़िक्र व अमल, एक यकीन, एक हैं हम।
कौन कहता है कि हम एक नहीं, एक हैं हम। तो लास्ट वाले अशार को समझाने की ज़रूरत नहीं है, ये बस ये बताता है कि किस तरीके से हमारा जो वतन है, हम लोग आज़ाद हो गए हैं और ये हमारा ख़ुद का वतन है, तो हम लोग एक हैं। जान निसार अख्तर ने ये लिखा है। सो दिस वाज द नज़्म HAMARI TAREEKH। तो इस चैप्टर, इस नज़्म को हमने पूरा पढ़ लिया है। If you have not subscribe my channel yet, subscribe it, share it with your friends. Till then take care, bye bye.